आप देख सकते हैं चोलिस्तान में सफ जेडीसी की टीम में पहुंच चुकी है जो महाँ पर आफ़त आई भी है और आज जो जेडीसी ने सफर किया महाँ पर हमारी टीमों ने सूरिया केंट से 60 किलोमीटर आगे तक गए जो आर्मी की छाउनी है वहां से और में जो हैदर शा यहां से हमारी टीमें जो हैं वो फोर वर फोर गाडियां लेकर फिर जीप आगे की तब जाएंगी और हम कोशिश कर रहे हैं यहां पर किसी भी तरीके से पानी और चीजें पहुंच आते ना कि जिन्दगी आ बच सके अब भीन से वहां से जब बाहर आएं चोलिस्तान से 20 क और 80 किलोमेटर से आगे का इरिया है जो मजीद 100-500 किलोमेटर लोग जाएंगे और दिखाएंगे आपको सारी चीज़े हम पिछले भी चितना उपरेशन हमने किये हैं पिछले चाहिए वो सहलाब हो जलजले हो कुछ भी तो हम आपको सब चीज़े इसलिए दिखाते हैं ताकि भी उसको ट्रक में कंटेनर में रखना बड़ा मुश्किल काम है हम कोशिश कर रहें बड़ी वोतले हो ताकि पूरे पूरे पाइलेट लगा के चाहिए देल लीटर वाली हो उससे बड़ी हो वहां से वो लोग खरीदेंगे हमने उनको पैसे दिये में भावलपूर से यहां लाजमी शेयर कीजेगा चोलिस्तान में जो जानवर मर रहे हैं जो इनसानों पर बुरा वक्त आया हुआ है पिछले तीन सालों से महां पर बारिश नहीं हुई है खुल के जिस तरह होती थी नहरे खुश्क हुए इस मुश्किल गड़ी मंका साथ देना है और इस वीडियो लाजमी शेयर कीजेगा बाश चुश्क हुए